लोकसभा चुनाव के पहले देश में CAA यानी कि नागरिकता संशोधन अधिनियम लागू किया गया था। अब इस कानून के तहत नागरिकता का सर्टिफिकेट मिलना शुरू हो गया है, जिसकी शुरुआत 15 मई को हो गई। अब तक दिल्ली में 14 आवेदकों को भारत की नागरिकता दी गई। CAA सर्टिफिकेट जारी होने के बाद pakistan, afghanistan और bangladesh से प्रताड़ित गैर मुस्लिम प्रवासियों को भारतीय राष्ट्रीय देने की प्रतिक्रिया अब शुरू होने के बाद लोगों के चेहरों पर खुशी की लहर आ गई। भारत की नागरिकता पर ये लोग भारत सरकार को धन्यवाद दे रहे हैं। इन 14 लोगों को गृह सचिव अजय कुमार भल्ला ने नागरिकता के सर्टिफिकेट हैंड टू हैंड दिए। न्यूज एजेंसी ने बताया कि कई सैकड़ों और लोगों को भी ईमेल के जरिए सर्टिफिकेट भेजा गया है। गृह मंत्री अमित शाह ने एक्स यानी कि ट्विटर पर पोस्ट कर इस बात की जानकारी देते हुए खुशी भी व्यक्त की। वहीं आपको बता दें कि नागरिकता किस किस को मिलेगी। CAA को 31 दिसंबर 2014 को या उससे पहले भारत आए bangladesh, pakistan और afghanistan से प्रताड़न के शिकार गैर मुस्लिम प्रवासियों को भारत की नागरिकता प्रदान करने के लिए दिसंबर 2019 में लाया गया था। इन तीन देशों के लोग ही नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकेंगे। इनमें हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारस और ईसाई समुदाय के लोग शामिल हैं। इन तीन देशों के लोग ही नागरिकता के लिए अप्लाई कर सकेंगे। कानून बनाने के बाद CAA को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई, लेकिन जिन नियमों के तहत भारत की नागरिकता दी जानी थी उन्हें 4 साल से अधिक की देरी के बाद इस साल 11 मार्च को जारी किया गया। अब CAA के तहत भारतीय नागरिकता मिलने के बाद इन लोगों के लिए क्या फायदे हैं, चलिए उसे जानते हैं। पहला कि ये लोग अब वोट डाल सकेंगे। चुनाव में वोट डालने का अधिकार सिर्फ भारतीय नागरिकों को ही है। भारतीय नागरिकता मिलने के बाद इन तीनों मुल्क से आए गैर मुस्लिम भी वोट डाल सकेंगे। दूसरी कि अब जो ये लोग हैं चुनाव भी लड़ सकते हैं। भारत में चुनाव लड़ने के लिए जरूरी शो में से एक भारतीय नागरिकता भी है। भारत में वही व्यक्ति चुनाव लड़ सकता है जो भारत का नागरिक हो। तीसरा कि लोग संवैधानिक पद ले सकेंगे। किसी भी प्रवासी, शरणार्थी या फिर विदेशी नागरिक को भारत में संवैधानिक पद नहीं मिल सकता था, मगर भारतीय नागरिकता मिलने से ये बाध्यता हट जाएगी। चौथा, सरकारी योजनाओं का लाभ भी इन्हें मिलेगा, यानी कि राज्य या फिर केंद्र सरकार की ओर से चलने वाली योजनाओं और कार्यक्रम का लाभ सिर्फ भारतीय नागरिक ही ले सकते हैं। और आखिरी यानी कि पांचवा, मौलिक अधिकारों का फायदा। भारतीय संविधान के तहत भारतीय नागरिकों को कुछ मौलिक अधिकार मिले हुए हैं। भारतीय नागरिकता मिलने के बाद इन गैर मुस्लिमों को भी मौलिक अधिकारों का फायदा मिल सकेगा। अब सवाल ये भी उठता है कि लोकसभा चुनाव के बीच इन लोगों को नागरिकता देने के पीछे क्या कूटनीतिक हो सकती है। ऐसे में यहाँ बीजेपी को चुनावी फायदा भी मिल सकता है और नुकसान भी हो सकता है। ये बिल्कुल दो धारी तलवार की तरह है। बीजेपी का हमेशा से स्टैंड रहा है कि वे पड़ोसी देशों में आए शरणार्थियों को नागरिकता देगी। विपक्षी पार्टियों ने इसे मुस्लिम विरोधी बताते हुए इसका विरोध किया है। सरकार ने हमेशा कहा कि इस कानून से मुस्लिमों की नागरिकता को कोई खतरा नहीं है, लेकिन 2019 में इसे लेकर बड़े पैमाने पर विरोध हुआ। अब समझते हैं कि आखिर बीजेपी के लिए कैसे ये फायदेमंद होगा। दरअसल बीजेपी का मानना है कि इसके जरिए उसके राष्ट्रवाद के मुद्दे को और बल मिलेगा और हिंदू वोटर्स को बड़ी संख्या में अपनी ओर लाया जा सकता है। इस कानून को लाया भी ऐसे राज्यों को ध्यान में रखकर लाया जा रहा है जहां हिंदू वोटर्स अच्छी तादाद में हैं। अगर विपक्ष CAA का विरोध करता है तो बीजेपी को चुनावी माइलेज मिलना तय है। इससे बीजेपी ये नैरेटिव सेट कर सकती है कि विपक्ष हिंदू विरोधी है और उसका काम मुस्लिम तुष्टिकरण का है। दूसरी ओर बंगाल में बीजेपी काफी वक्त से ममता सरकार को सत्ता से उखाड़ने में जुटी हुई है। वहां bangladesh से आए मतुआ समुदाय के लोग भी भारत की नागरिकता मांग रहे हैं। इन लोगों की जनसंख्या बंगाल में 30 लाख है। इतना ही नहीं, बंगाल की 4 लोकसभा सीटों पर इस समाज का दबदबा भी है। 2014 में बंगाल में बीजेपी के पास 2 ही सीटें थी, लेकिन 2019 में यह आंकड़ा 18 तक पहुंच गया। 2024 में इस कदम से बीजेपी बंगाल में अपनी सीटों की संख्या बढ़ाना चाहती थी। हालांकि सियासी पंडितों का कहना है कि नॉर्थ ईस्ट में CAA का विरोध हो रहा है। ऐसे में असम, अरुणाचल प्रदेश, मेघालय, मिजोरम, त्रिपुरा और नागालैंड समेत अन्य जगहों पर उसके मुश्किलें बढ़ सकती हैं। आपके जानकारी के लिए बता दें कि आखिर नागरिकता संशोधन अधिनियम यानी कि CAA आखिर है क्या। CAA यानी कि नागरिकता संशोधन अधिनियम के तहत 31 दिसंबर 2024 तक या उससे पहले भारत आए bangladesh, pakistan और afghanistan में प्रताड़न के शिकार गैर मुस्लिम प्रवासियों को नागरिकता दी जानी थी। इस कानून को दिसंबर 2019 में लाया गया था। इसमें हिंदू, सिख, जैन, बौद्ध, पारसी और ईसाई समुदाय के लोग शामिल हैं। कानून बनने के बाद CAA को राष्ट्रपति की मंजूरी मिल गई, लेकिन जिन नियमों के तहत भारत की नागरिकता दी जानी थी उन्हें 4 साल से अधिक की देरी के बाद इस साल 11 मार्च को जारी किया गया। CAA के नियमों में आवेदन करने के तारीख, जिला स्तरीय समिति की ओर से आवेदन को आगे बढ़ाने की प्रक्रिया और राज्य स्तरीय अधिकार प्राप्त समिति में आवेदनों की जांच और नागरिकता प्रदान करने की व्यवस्था की गई है। तो हमारी आज की इस जानकारी में बस इतना ही। अब इस पर आपकी क्या राय है हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। इसके साथ देखते रहिए द न्यूज़ 15। वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।